Press the bell icon on the YouTube app and never.
सभी को जय हिंद दोस्तों, आप सभी का हार्दिक स्वागत है Bharat is India पर। आशा करता हूं कि आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे। तो आज हम आपके लिए एक लेटेस्ट और एक इंटरेस्टिंग वीडियो लेकर आए हैं, जिसमें आप देखेंगे पत्रकार Arzoo kazmi जी को, उनके स्पेशल गेस्ट होंगे Sajid Tarar साहब, जो कि एक जबरदस्त जियोपॉलिटिकल एक्सपर्ट हैं और खासकर Bharat और pakistan के रिश्तों पे खास नजर और गहरी पकड़ रखते हैं। और ये वीडियो काफी इंटरेस्टिंग होगी, जिसमें ये दोनों ना सिर्फ चर्चा करेंगे हमारे प्यारे देश Bharat के बारे में, बल्कि बात करेंगे भारतीय विदेश मंत्री डॉक्टर एस Jaishankar के बारे में। तो ये वीडियो काफी इंपॉर्टेंट होगी, इसे अंत तक देखें, आपको बहुत कुछ जानने को मिलेगा। तो चलिए साथ मिलकर ये वीडियो देखते हैं। पर अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हम आपके लिए इंटरेस्टिंग और लेटेस्ट वीडियोस लाते रहें। जय हिंद, जय Bharat.
ये जरूर कहूंगी, आप मेरे और आपके दोनों के ही फेवरेट डॉक्टर Jaishankar का मैं आज देख रही थी, एक जगह वो इंटरव्यू दे रहे हैं, I think India Today का कुछ चल रहा था इवेंट, तो उनसे पूछा गया कि pakistan के इलेक्शंस के बारे में क्या कहेंगे, तो उन्होंने वो एक मिनट उनको कहा थर्टी सेकंड में बताना है, तो उन्होंने खामोशी इख्तियार की, उन्होंने कहा साइलेंस।
<laughs> ये अच्छा, देखिए दो चीजें हैं।
<laughs>
देखिए मैं जो आरज़ू एक कौम में तरक्की करती हैं, ये टीम वर्क होता है, एक इंसान कुछ नहीं कर सकता।
हम्म।
और देखें जब तरक्की होनी होती है तो टीम इकट्ठी हो जाती है, लीडरशिप आ जाती है, नेशनलिज्म आ जाता है उनमें।
हम्म।
डॉक्टर Jaishankar का जरा पोर्टफोलियो देखें, मैं, मैं खैर ये तो नहीं कहूंगा कि हमारे इसहाक डार साहब जो हैं वो उनके, मैं तो ये नहीं कह सकता क्या मैं उनके बारे में कहूँ, लेकिन कल परसों किसी ने मुझे एक मीम भेजी थी, कंपैरिजन भेजा था एक्सपर्टीज और एजुकेशन के हवाले से कि ये दो लोग किस तरह एक दूसरे के साथ इंटरेक्ट कर सकेंगे, डॉक्टर Jaishankar और फिर फॉरेन मिनिस्टर इसहाक डार साहब।
हम्म।
लेकिन इसहाक डार Jaishankar साहब का पोर्टफोलियो कभी देखें तो आप हैरान हो जाएंगे। उन्होंने जो किताबें लिखी हैं वो देख लें, उनकी स्पीचें, मैं पब्लिक स्पीकिंग का बहुत बड़ा फैन हूँ, सिलेक्शन ऑफ वर्ड्स और बड़े तहम्मुल के साथ चीज़ों को बयान करना।
हम्म।
और दूसरा ये एक ही चीज़ नहीं है, अगले दिन उनकी फाइनेंस मिनिस्टर जो थी Bharat की, वो अपने वालिद साहब को जब देखने गई घर पे तो उनकी तस्वीरें बड़ी वायरल हुई थी कि एक एवरेज सा घर था, एक आम सा घर था जो कि हर इंडियन का जिस तरह होता है, हर पाकिस्तानी का होता है, और उन सरकमस्टांसेस में उन्होंने जाके अपने वालिद को विजिट किया है। वर्सेस आप हमारे मोहल्लात का अगर देखें तो आप, आप, आप आपकी आंखें चुदिया जाएं। लेकिन आ, मैं अफसोस के साथ ये कहूँगा, वो जो लोग हैं उनको लेगेसी का शौक है, उन्हें पार्टिसिपेशन का शौक है कि हम अपनी कौम के लिए कुछ करके जाएं, बजाय लंदन में महल्लात खरीद लें। मैं आरज़ू यहाँ टाइम नहीं ज़ाया करूंगा, लेकिन एक बात आपको ज़रूर कहूंगा, मेरी बच्ची जब थी, मेरी सबसे बड़ी बच्ची जो कि मेरे लिए एक मैटर ऑफ प्राइड भी है, सताईस अट्ठाईस साल की एज में उसने पीएचडी की है सिस्टम्स इंजीनियरिंग में। जब वो पाँच साल की थी तो उसका एडमिशन जब एक प्राइवेट स्कूल में गया तो मुझे इंटरव्यू के लिए बुलाया गया, तो मुझे उस प्रिंसिपल ने पूछा था आज से बीस साल पहले, तेईस साल पहले, कि how would you like to see your daughter after ten years और when she graduate, तुम किस तरह देखना चाहोगे? मैंने उसको कहा था कि I want, I want to wish my daughter become a scholar, a professor.
and researcher और बुक्स लिखे, रिसर्च करे, मेरी ये ख्वाहिश होगी। और उसने कहा था वाई, तो मैंने उसको कहा था किताबों की उम्रें बहुत लंबी होती हैं, मकानों की, फैक्ट्रियों की उम्रें बहुत थोड़ी होती हैं। तो यही एक सबसे बड़ा डिफरेंस है कि और जो डॉक्टर जयशंकर और जो दूसरे और हमारे और उन लोगों का सबसे बड़ा डिफरेंस यही है, उन्हें लेगेसी का शौक है, उन्हें अपनी कौम को आगे लेके जाने का शौक है, उन्हें दुनिया ने जिस तरीके से Bharat को जलीलो ख्वार इस रीजन को किया, फॉरेन इन्वेडर्स को, उनको बदला लेने का शौक है। हम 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 अभी तक कॉलोनियल माइंडसेट से बाहर नहीं निकल पा रहे। हम हमें आज भी लंदर से ऑपरेट किया जा रहा है, यही सबसे बड़ा डिफरेंस है। जब हम ये चीजें लेगेसी का शौक होगा, हम कपड़ों के शौक से निकलेंगे, गाड़ियों के शौक से निकलेंगे, तो फिर दुनिया देखेंगे। वो दुनिया देख चुके हैं, देख रहे हैं वो। यही सबसे बड़ा डिफरेंस है मेरे ख्याल में। और मेरी दुआ है कि शायद हमें भी खुदा ताला जो है वो इस चीज से आशना कराए। तालीम बहुत है हमारे पास, पैसा भी बहुत है, पैसा भी बेसमेंटों में पड़ा है हमारे पास, सिर्फ ही नहीं है तो प्राइड नहीं है, लेगेसी का शौक नहीं है। ये एक कमी है हमारे अंदर मेरे ख्याल में। और यही
मतलब हमारे यहाँ कभी कोई डॉक्टर जयशंकर हम हमें हासिल नहीं होंगे।
हमें हमारे एजुकेशन के लिहाज से तो बहुत ज्यादा लोग हैं जहां इस्लामाबाद में आप बैठी हैं, पीएचडी हैं सारी हार्वर्ड की, आपके पास बहुत ज्यादा पीएचडियां हैं ऑक्सफोर्ड की, कैम्ब्रिज की, लेकिन आपके अंदर विल मौजूद नहीं है, आपके अंदर शौक, एपेटाइट नहीं है आपके अंदर कि हम अपनी कौम के लिए कुछ करें। आपको अभी तक शौक है गाड़ियों का, आप सरीना जाए ना मैरियट, बीस बीस करोड़ की गाड़ियां सौ सौ खड़ी हैं वहां पर, कमरा नहीं मिलता आपके, और इतने महंगे कमरे हैं हमको नहीं मिलता, लेकिन आपके शौक कुछ और है। आपने तरक्की बहुत की है, लेकिन pakistan से बाहर दुबई और लंदन में तरक्की की है। India ने तरक्की India के अंदर की है, Bharat ने Bharat के अंदर तरक्की कर रहे हैं वो, आप तरक्की कर रहे हैं लेकिन pakistan से बाहर कर रहे हैं। यही आपका और उनका बड़ा डिफरेंस है। और मैं चाहूंगा कि फ्यूचर के अंदर मैं जिस तरह हमेशा कहता हूं कि हमें भी कोई चाय वाला मिले, हमें भी कोई डॉक्टर जयशंकर मिले जो पाक, pakistan आप मैं आ, देखें मेरे बच्चे लौंडे लपाड़े मेरे पीछे पड़ जाते हैं, बार बार पढ़ते हैं, मैं उनसे कहूंगा कि गूगल करके देखो यार कि तुम्हारी एस्टेब्लिशमेंट, तुम्हारे लीडरान कहाँ रहते हैं, उनके बच्चे कहाँ पढ़ते हैं, और Bharat के जो लीड पिछले देख लो चार वजीर आजम उनके कहाँ बैठे हैं, उनके पिछले चार जर्नैल देख लो, उनके चार पिछले जजेस देख लो, चीफ जस्टिस देख लो, और उनके हाई कोर्टों के जजेस कहाँ बैठे, सारे Bharat के अंदर बैठे, कोई भी बाहर नहीं बैठे।
सर pakistan के ऊपर तो खैर वो न्यूक्लियर एसेट्स को लेकर या वेपन्स को लेकर भी बात होती रहती है कि शायद ये बेचने जा रहे हैं, ये बात भी चलती रहती।
देखिए देखिए ये उस कंपेन का हिस्सा है जो ये कहते हैं मुर्शिद नहीं तो pakistan को जला के राख कर दिया जाए, ये उसी कंपेन का हिस्सा है, वरना ये होता है इस तरह कभी हुआ है? मैंने कल परसों किसी ने मुझे कह, कह, कहते जी वो इंटरनेशनल एटॉमिक एनर्जी के लोग आ गए हैं, वो बम उठा के अपने साथ ले जाएंगे। यार कैसी बात कर रहे हैं, ये पकौड़े हैं जो उठा के ले जाएंगे यहाँ से।
कैसी बातें कर रहे हो? कहते हैं वो आए हैं बम लेने के लिए आए हैं। यार को बम इस तरह की चीज है जो उठा के बैग में रख के तो वो लंदन ले जाएंगे, वाशिंगटन डीसी ले जाएंगे। लेकिन बिल्कुल वो जिस तरह का है ना, वो कहते हैं मुर्शिद नहीं है तो आग लगा दो हर चीज को, और इसको रोकने के लिए कुछ नहीं किया जा रहा है मेरे ख्याल में। हालांकि अगर इस पे कदम उठाया जाए, पंद्रह बीस लौंडे लपाड़े पकड़ लिए जाएं तो सारे दूसरे चुप कर जाएंगे, क्योंकि आप तो आप कोई आपने तो आज तक किसी से, आप तो लेट जाने वाली कौम है। जब भी फॉरेन इन्वेडर आते थे हजारों के हिसाब से आके वो लाखों लाखों लोगों के ऊपर वो इनको लटा लेते थे, वो साथ आते ही आप। तो इसमें तो
मगर सर कहीं ना कहीं सर pakistan की जो इकोनॉमी है या फाइनेंस जो है उस, उसकी वजह से भी इस तरह की बातें बड़ी जल्दी फैल जाती हैं और लोग यकीन कर लेते हैं।
ये ये वजह तो यही है दर हकीकत। देखिए ना, मसाइल तो यही आपके इकोनॉमिकल मसाइल हैं आपके। और आप देख दर हकीकत अगर देखा जाए इनडायरेक्टली, तो जब आप आईएमएफ के साथ काम करेंगे तो वो इनडायरेक्टली सोचा जा सकता, बजट वो आपका खुद बनाएंगे आईएमएफ वाले, महंगाई के तूफान आएंगे, वो गैस बिजली हर चीज महंगी करेंगे आपकी, पेट्रोल महंगा करेंगे।
हम्म।
तो दर हकीकत आप उनको उनको एटम बम ले जाने की जरूरत क्या है जबकि वो खुद आपको चला रहे हैं आपको।
बिल्कुल।
देखिए ना, अगर आईएमएफ आपका बजट कंट्रोल करता है तो इट मींस कि you are not independent anymore.
हम्म।
आपके सारे फैसले तो वो कर रहे हैं वो, तो उनको क्या जरूरत है उठा के कोई चीज वहां से लेके जाने की जब वहीं आप लेट चुके हैं उनके सामने।
हम्म।
आप तो सरेंडर कर चुके हैं ना उनके सामने, आईएमएफ के सामने, जो अमेरिका के सामने तो सरेंडर कर चुके हैं आप। तो दर हकीकत उन्हें जरूरत नहीं है। वो इस वक्त आप डॉलर पाउंड को वैसे भी आपने तो जो नौज बिल्ला मैं तो नहीं कहूंगा, लेकिन उस पूछते हैं आप डॉलर पाउंड को, डॉलर पाउंड के लिए तो आप हर चीज दे लेते हैं आप उनके लिए।
मगर सर डॉलर पाउंड के लिए सर फिर तो ये दे सकते हैं, न्यूक्लियर एसेट्स भी दे सकते हैं या एटम बम भी दे सकते हैं। और इतना तो न्यूक्लियर एसेट्स ने या न्यूक्लियर वेपन्स ने pakistan की हिफाजत नहीं की जितनी pakistan ने उसकी हिफाजत की। हर दो दिन बाद मैं सुनती हूँ कोई ले जा रहा है,
नहीं क्या उन्होंने लेके जाना, लेकिन उसको आप आप पहले ही सरेंडर कर चुके हैं हर चीज के अंदर। आ, उसमें अगर देखा जाए, अफसोस के साथ है कि ये मैं अफसोस ये लाजमी कहूंगा कि कोई इंटरेस्ट नहीं ले रहा कि pakistan के लिए, pakistan के मुआशी चैलेंजेस को किस तरह हमने ठीक करना है। कोई कोई इसके बारे में एक सॉलिड स्टेप कोई भी नहीं ले रहा, कोई भी लग्जरी गुड के ऊपर बैन नहीं लगा रहा, कोई भी नहीं कुछ कर रहा है, कोई भी एक्सपोर्ट बढ़ाने की बात नहीं कर रहा।
कोई प्लान नहीं।
आपकी बिजली इतनी महंगी की जा चुकी है कि यहां से कोई भी चीज मैन्युफैक्चर करके बाहर एक्सपोर्ट नहीं की जा सकती। और दूसरा, आपकी रिप्यूट इतनी खराब हो चुकी है बाहर। आज भी मैं दुख के साथ कहूंगा कि कल भी जो है वो मीर अली चेक पोस्ट के ऊपर आपके सात नौजवान, दो अफसरान और पांच नौजवान शहीद हो चुके हैं। दुख के साथ मैं मैं मुझे दुख है इस चीज का।
बिल्कुल।
और जब ये लोग फिर देखते हैं तो क्या आपके पीआईए का देख लें आपके हालात, आपके दस लोग कनाडा के अंदर भाग चुके हैं। आप आज आर्टिकल है बीबीसी के ऊपर आज इस चीज का कि वो वहां क्यों भाग रहे हैं, स्कीम स्कीम के जरिए जाते हैं।
अभी हम्म, बिल्कुल।
आ, इन्होंने कोशिश की है, देखिए इनको रोक, मैं पूरा आर्टिकल पढ़ा, इन्होंने कोशिश की है कि बूढ़ी एयर I am sorry लफ्ज़ इस्तेमाल कर रहा हूँ, बूढ़ी एयर होस्टेस और बूढ़े एयर स्टीवर्ड भेजे जाए ताकि वो वहां पे गायब ना हो। लेकिन इसके बावजूद भाग रहे हैं वहां पे। कोई किसी एयरलाइन के दस लोग नहीं भागे, दो महीने के अंदर अंदर दस लोग भाग गए वहां से।
पीआईए के भागे हैं, बिल्कुल। जबकि उनके पासपोर्ट भी रख लिए गए थे, फिर भी भाग गए।
और
उन्होंने फिर भी
पासपोर्ट तो बाद में बन जाता है ना, वैसे वैसे में दो तीन सौ डॉलर दें तो बन जाता है वो बाद में, वो कौन सी बड़ी बात है। पासपोर्ट तो pakistan से बना के को भेज देगा वहां पे, वो इतनी बड़ी बिग डील नहीं है। लेकिन अफसोस है इसमें आरजू, मैं अब क्या कहूँ, लेकिन ये कि देखें इस मैं वेरी ऑप्टिमिस्टिक इस लिहाज से हूँ कि नई कैबिनेट आई है जो उसमें मोहसिन नकवी साहब ने परफॉर्म ठीक किया पिछले डेढ़ साल एज ए केयर टेकर, बाहर के पढ़े हुए हैं, औरंगजेब साहब आए हैं, वार्टन स्कूल के पढ़े हैं, सिटी बैंक और जेपी मॉर्गन ने उनको ट्रेन किया है। लेकिन यहीं पे अगर बात कीजिए तो मिफ्ताह इस्माइल साहब की पीएचडी भी यूपेन की है, अहसन इकबाल साहब की भी डिग्री जो है वो यूपेन से है। अब इसमें डिग्रियों की तो कमी नहीं है। मैंने जिस तरह आपको बताया कि आप जिस शहर में बैठे हैं हर दूसरे बंदे के पास मास्टर्स और पीएचडी इन्हीं स्कूलों से, ऑक्सफोर्ड कैम्ब्रिज से है। लेकिन अगर अब खुदा करे कि इनको कोई ख्वाहिश भी हो, इनका कोई दिल करे कि यार हम कंप्लीट करें।
सर इनकी सर इनकी डिग्रियों का क्या करें, हमें तो कोई चाय वाला ढूंढ दे <laughs> जिसने कुछ ना पढ़ा हो, चाय बनाता हो और वो कंट्री चलाए।
देखें ना, अब, अब ना सिर्फ चाय वाला, यूपी के अंदर छह वहां पे नए एयरपोर्ट बन रहे हैं और योगी साहब का देखें तो कोई डिग्री उनके पास ऑक्सफोर्ड की नहीं है।
हम्म।
इसलिए ये मैं बात आपकी बिल्कुल मैं एग्री करूंगा कि डिग्रियों से नहीं, विल से, ख्वाहिश से, विल से, डिटर्मिनेशन से चीजें होती हैं। कौमियत जो है वो डिग्रियों से नहीं है, नेशनलिज्म डिग्रियों के साथ नहीं आता।
बिल्कुल, और इसमें यकीनन pakistan को Bharat से बहुत कुछ सीखना चाहिए और Bharat नफरत अपने अंदर से निकालनी पड़ेगी। बहुत शुक्रिया sir, thank you so much.
My pleasure. Thank you.
दोस्तों आशा करता हूं कि वीडियो को आपने अंत तक देखा होगा और हमेशा की तरह Arzoo kazmi जी और Sajid Tarar साहब का ये पूरा डिस्कशन आपको काफी पसंद आया होगा और इन दोनों के एनालिसिस से आपको बहुत कुछ जानने को मिला होगा, जहां पे इन दोनों ने ना सिर्फ बात की हमारे प्यारे देश Bharat के बारे में बल्कि चर्चा की डॉक्टर एस Jaishankar के बारे में। और खासकर आपने देखा Arzoo kazmi ने जाते जाते ये कहा कि pakistan को Bharat से नफरत छोड़नी पड़ेगी, इसी में pakistan की भलाई है। तो इसके बारे में आपके क्या विचार है, आप अपने विचार हमें कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। और एक बार फिर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हम आपके लिए लेटेस्ट इंटरेस्टिंग और जबरदस्त वीडियोस लाते रहें। तो चलिए फिर मिलेंगे ऐसी किसी इंटरेस्टिंग वीडियो में, तब तक अपना ध्यान रखिए। जय हिंद, जय Bharat.